Hello guys, welcome to Divija tutorial classes. मैं ईया रजनीश कुमार सिंह आप लोग का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Divija tutorial classes में। दोस्तों आज मैं आप लोग के सामने एक और बहुत ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन लेके आया हूं ITI के रिगार्डिंग। यानी ITI में दोस्तों इसके पहले जो नोटिफिकेशन आई हुई थी उसमें दोस्तों क्लियर किया गया था कि जो ब, जो बच्चे सेशन 18-20 वाले हैं या 18-19 वाले हैं उनको GRACE MARKS नहीं दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों आज जो NCVT की तरफ से एक नोटिस आई है, मैं आप लोगों को वो नोटिफिकेशन दिखाता हूँ और आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो जाएगी ये नोटिफिकेशन, क्योंकि दोस्तों आज मैं जो नोटिफिकेशन आप लोगों को दिखाने जा रहा हूं दोस्तों ये नोटिफिकेशन उन बच्चों के लिए है जो बच्चे GRACE MARKS यानी कुछ नंबरों से रह गए हैं। यानी आप लोगों को पता है कि अठारह सत्रह अठारह बीस वाले यानी जो सेशन अठारह बीस वाले बच्चे हैं उनको GRACE MARKS नहीं दिया गया है। और दोस्तों उसमें एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया था कि उस नोटिफिकेशन में बताया गया था कि GRACE MARKS अब नहीं दिया जाएगा। तो इसके दोस्तों विरोध में बहुत सारे बच्चों ने प्रदर्शन भी किया था और दोस्तों केस भी हो गया था और केस दोस्तों ये हाई कोर्ट में चला गया है और केस का जो फैसला आने वाला है दोस्तों ये तेरह फरवरी को फैसला आने वाला है। और उसके पहले ही दोस्तों आज ही की ये न्यूज़ है दोस्तों, आज ही के न्यूज़ में दोस्तों ये दोस्तों मैं आप लोगों को नोटिफिकेशन एकदम दिखाता हूं कि NCVT के पोर्टल से ही दोस्तों नोटिफिकेशन आई है, उस नोटिफिकेशन में क्या कहा गया है। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग को करना है NCVT एमआई पोर्टल जो आप लोग का पोर्टल है उसे ओपन कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप लोग उस पोर्टल को ऑन कीजिएगा तो जहां पे नोटिफिकेशन आता है, जैसे ही दोस्तों आप लोग ओपन कीजिएगा देखिए आप लोग के सामने ये सारा प्रोसेस आ जाता है। अब दोस्तों इसमें क्या करना है, ये नीचे आ जाना है और नीचे देखना है यहाँ पे जो लिखा हुआ है न्यूज़ एंड अपडेट, जो न्यूज़ एंड अपडेट वाली कॉलम है दोस्तों उसे हम लोग को देखना है। आप लोग ये देख रहे हैं यहाँ पे news and news and update वाली जो कॉलम है उसमें देखना है, उसमें चेक करना है जो नोटिफिकेशन आया है दोस्तों वो सात तारीख का नोटिफिकेशन है। इसीलिए दोस्तों मैं आज आप लोगों के सामने ये न्यूज़ बता रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों इसमें नीचे चले जाना है और दोस्तों नीचे आए देखना है, यहाँ पे लिखा हुआ है clarification regarding grace marks under C T S. मैं आप लोगों को वो दिखाता हूँ कि कहाँ है वो नोटिफिकेशन। आप लोगों को बस उस नोटिफिकेशन को क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। देखिए ये नोटिफिकेशन ये रहा, इसी नोटिफिकेशन में दोस्तों ये क्लियर किया गया है। मैं इस नोटिफिकेशन आप लोग को इसीलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग अपने मोबाइल से भी इसे देख सकते हैं। यानी जो बच्चे दो नंबर तीन नंबर, आप लोगों को पता भी है कि GRACE MARKS दो, दोस्तों 2017 वाले जो सेशन वाले बच्चे थे, जिन बच्चों का 2017 में एडमिशन हुआ था उन्हें पाँच पाँच नंबर GRACE MARKS दिए गए हैं और जो 2018 वाले बच्चे थे उनको GRACE MARKS नहीं दिया गया है। और दोस्तों उसमें नोटिफिकेशन भी जारी किया गया था कि जो बच्चे जो बच्चे अठारह बीस में एडमिशन लिए हैं उनको GRACE MARKS नहीं दिया जाएगा। और बहुत सारे बच्चों ने दोस्तों इसके विरुद्ध में प्रदर्शन भी किया था और बहुत सारे बच्चों ने केस भी डाला था। तो केस का दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया कि जो फैसला होने वाला है वो तेरह फरवरी को होने वाला है। उसके पहले ही दोस्तों एक नोटिफिकेशन और आ गई है और मैं नोटिफिकेशन आप लोग को दिखाता हूं कि क्या है। दोस्तों ये एक नोटिफिकेशन जो है एकदम रियल है क्योंकि NCVT के पोर्टल से ही है। तो दोस्तों आप लोग को ये इस पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेना है। दोस्तों जैसे ही दोस्तों ये डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आप लोग के सामने ये ओपन होगा। अब दोस्तों जो इसमें बात लिखी गई है मैं आप लोगों को बताता हूं, देख लीजिए एकदम रियल बात है और रियल का बात है। और जो ये नोटिफिकेशन है दोस्तों ये एकदम सात तारीख की ही नोटिफिकेशन आई हुई है, सात तारीख का ही नोटिफिकेशन है दोस्तों। आप लोग यहाँ देख सकते हैं सात फरवरी 2020 का नोटिफिकेशन है। और जो नोटिफिकेशन है दोस्तों सब्जेक्ट देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, consider of change in education qualification, age limit, training and instructor for the CTI exam. और उसके नीचे जो मेन टॉपिक है ये देखिए, जो मेन टॉपिक जो लिखा हुआ है जिसके लिए मैं आप लोगों के सामने ये नोटिफिकेशन दिखाया हूँ, जो मेन टॉपिक है दोस्तों उसे ही हम लोग देखते हैं। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है कि in continuation of the office letter event date, ये देखिए नौ एक दो हज़ार बीस के एक लेटर में दोस्तों NCVT MIC पोर्टल पे एक नौ तारीख के डेट में यानी नौ जनवरी के डेट में दोस्तों एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसमें आप लोगों को बताया गया था on the subject mention above the clear that the change including no grace marks. यानी उस नोटिफिकेशन में दोस्तों आप लोगों को बताया गया था कि इसमें आप लोगों को GRACE MARKS नहीं दिया जाएगा। आप लोगों को जो नौ तारीख की एक नोटिफिकेशन थी, मैंने आप लोगों को वो शायद नोटिफिकेशन भी दिखाया था कि उस नोटिफिकेशन में बताया गया था कि दोस्तों आपको जो GRACE MARKS है वो नहीं दिया जाएगा। और ये जो न्यू इन्फॉर्मेशन थी, जो ये नोटिस थी दोस्तों, ये आया था नौ जनवरी की नोटिफिकेशन में आया था। लेकिन इसमें क्या किया गया है, provisional bill be appear for the training admitted in the session August दो हज़ार उन्नीस एंड अबव ऑनवर्ड। यानी कहने का मतलब क्या है कि ये जो नोटिफिकेशन दोस्तों मैंने आप लोगों को दिखाया था कि नौ जनवरी की जो नोटिफिकेशन आई थी उसमें दोस्तों क्लियर किया गया था कि बच्चों को क्या GRACE MARKS नहीं दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों ये आज सात तारीख की न्यूज़ में सात तारीख का एक और नोटिफिकेशन जारी हो गया है और इसमें दोस्तों ये बताया गया है कि नोटिफ जो GRACE MARKS है दोस्तों उन बच्चों को नहीं दिया जाएगा, GRACE MARKS दिया जाएगा जो अठारह, जो उन्नीस यानी जो इस बार एडमिशन लिए हैं बच्चे, यानी दो उन्नीस और इक्कीस के सेशन के लिए एडमिशन लिए हैं दोस्तों उनको GRACE MARKS नहीं दिया जाएगा। और जो बच्चे दो हज़ार उन्नीस से पहले एडमिशन ले चुके हैं, यानी जो बच्चे दो हज़ार उन्नीस से पहले यानी उन्नीस से पहले दोस्तों दो हज़ार अठारह में, यानी जिन बच्चों का सेशन दो हज़ार अठारह से लेके बीस तक है उन बच्चों को GRACE MARKS दिया जाएगा। आप लोग एक क्लियर भी लिखा हुआ है, एकदम आप लोग देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि इस नोटिफिकेशन में क्या लिखा गया है।
दोस्तों, इस नोटिफिकेशन में यही क्लियर किया गया है कि Grace marks दो 2019 में जो अगस्त में एडमिशन हुआ है, इस बार जो बच्चों का एडमिशन हुआ है दोस्तों, उनको Grace marks नहीं दिया जाएगा। और जो बच्चों का एडमिशन 2018 में हुआ है, अगस्त वाले सेशन में 18 से लेकर 20 वाले सेशन में, उनको Grace marks दिया जाएगा। यानी आने वाले एक आध दो दिन में दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इस पर बहुत बड़ा चेंजिंग आने वाला है। और जो बच्चे एक दो दो, एक दो नंबर से रह गए हैं दोस्तों, उनके लिए बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है, क्योंकि दोस्तों तेरह तारीख को एक और फैसला होने वाला है। उस फैसला में भी दोस्तों यही निर्णय लिया जाएगा कि बच्चों को Grace marks दे के पास कर दिया जाए, क्योंकि दोस्तों Grace marks नहीं देने जाने के लिए कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया था। ये डायरेक्ट एक ही बार ऐसा कर दिया गया था कि जो बच्चे दो तीन नंबर से रह गए हैं उनको डायरेक्ट फेल कर दिया गया है। लेकिन पहले जो था हम लोग का 2017 वाला सेशन था, उसमें Grace marks दिया गया है, लेकिन इसके रिगार्डिंग हम लोग के पास कोई नोटिफिकेशन नहीं थी और दोस्तों बहुत सारे बच्चों को Grace marks नहीं दिया गया है। तो आप सभी बच्चे जिनका नंबर एक दो नंबर से कम आ रहा है, आप लोग एकदम निश्चिंत रहिए, निश्चिंत रहिए। आने वाले एक आध दो दिन में दोस्तों आप लोगों का जो नोटिफिकेशन है फिर से चेंज किया जाएगा और आप लोगों का result रीशेड्यूल जरूर किया जाएगा। और जो तेरह तारीख का फैसला आने वाला है दोस्तों, उसे भी हम लोग देखेंगे। और आप लोग को एकदम जैसे भी इन्फॉर्मेशन आती है, जैसे भी कोई नोटिफिकेशन आती है, मैं आप लोग को एकदम पल पल की नोटिफिकेशन देता रहूँगा। तो दोस्तों आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। जो बच्चों का एक दो नंबर से रह गया है, Grace marks उनका कम आया है, आप लोग उन सारे बच्चों को ये बता दीजिएगा कि आप लोग को एक से दो दिन के अंदर अंदर आप लोगों का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा और आप लोगों का जो result है उसे चेंज किया जाएगा। तो दोस्तों यही एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों, जो बच्चे एक दो नंबर से जो फेल हो गए हैं उनके लिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स दोस्तों।